Hello my dear students, welcome again. आप सभी को पता है कि हम लोग ये video series specifically class 10th students के लिए पढ़ रहे हैं और क्लास 10th students में लगभग हम लोगों ने प्लांट फिजियोलॉजी का यूनिट कंप्लीट कर लिया है। तो आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है TROPISM. आपको मैंने मूवमेंट ऑफ प्लांट्स का एक ओवरव्यू वीडियो दिया था, जिन भी स्टूडेंट्स ने नहीं देखा वो हमारे प्रीवियस वीडियो पे जाके मूवमेंट इन प्लांट्स का ओवरऑल एक ओवरव्यू वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं हम लोग TROPISM से। सो TROPISM को हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं tropic movement in plants. Plant में जो भी TROPIC MOVEMENTS होते हैं, tropic movement in plants, that movements in plants they are called tropism. अब मैं आपको TROPISM के बारे में कुछ बता दूं कि जो भी TROPIC मूवमेंट होंगे प्लांट्स में, वो स्टूडेंट्स एक पर्टिकुलर रिस्पॉन्स होगा against a particular stimulus. Response to a stimulus, एक स्टिमुलस के अगेंस्ट रिस्पॉन्स होगा। जैसे कि वो स्टिमुलस क्या क्या हो सकता है, लाइट भी हो सकती है, ग्रेविटी भी हो सकती है, स्टूडेंट्स आप ध्यान दीजिएगा, वाटर भी हो सकता है, केमिकल्स भी हो सकते हैं स्टूडेंट्स, और कांटेक्ट भी हो सकता है सरफेस से, और कांटेक्ट विद अ सरफेस। तो ये पॉइंट स्टूडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो TROPIC मूवमेंट का जो भी स्टिमुलस है वो क्या क्या हो सकता है। एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा भी जा सकता है ऐसा कि write any stimulus which is required for plants for tropic movement. So you can write light, gravity, water, chemicals and contact with the surface. दूसरी बात अगर हम लोग करें तो जो TROPIC मूवमेंट है वो पर्टिकुलर एक डायरेक्शन जो स्टिमुलस का होगा, आप ऐसा कह सकते हैं कि जो डायरेक्शन ऑफ स्टिमुलस है वो डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट भी डिसाइड करेगा। Direction of stimulus, it will decide direction of movement. वो मूवमेंट का डायरेक्शन भी डिसाइड करेगा। और मूवमेंट स्टूडेंट्स जो प्लांट का होता है ना, आप सभी स्टूडेंट्स बहुत ध्यान से समझिए, बहुत ही इजी टॉपिक है ये, यहाँ पे कुछ भी समझने लायक नहीं है, बहुत बेसिक सी चीजें हैं, बस एक बार पढ़ने के बाद आपको बार बार इस टॉपिक को नहीं पढ़ना है और बहुत ही स्कोरिंग टॉपिक भी है। तो मूवमेंट could be, मैं आपको बता दूं जो प्लांट में मूवमेंट होगा it could be away और it could be towards. Away भी हो सकता है और टूवर्ड्स स्टिमुलस भी हो सकता है। ओके, तो अगर अवे होगा इसका मतलब निगेटिव हो जाएगा वो TROPIC मूवमेंट, अगर टूवर्ड्स होगा तो उसको हम लोग पॉजिटिव बोल देते हैं।
और मैं एक बात आपको और बता दूं यहाँ पे कि जो TROPIC MOVEMENT होते हैं वो हमेशा वन डायरेक्शन में जाते हैं। They always takes place in one direction और ये कभी भी रिवर्सिबल नहीं होते। It is always irreversible. Irreversible का मतलब अगर कोई चीज ए से बी बन गई स्टूडेंट्स तो ये वापस बी से ए नहीं बन पाएगी। This is irreversible step. तो चलिए स्टार्ट करते हैं different type of tropic movement को हम लोग। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहला जो TROPIC MOVEMENT है वो है फोटोट्रोपिज्म। बस मैं एक एक लाइन में आपको बताने वाली हूँ, बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगी ना आपको जाना है। क्लास 10th standard पे इससे ज्यादा कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। फोटोट्रोपिज्म नंबर 2 हम लोग लिखते हैं जियोट्रोपिज्म। नंबर 3 हम लोग लिखेंगे स्टूडेंट्स हाइड्रोट्रोपिज्म। आपको आधी चीजें तो नाम से ही समझ में आ जाएंगी और biology इतना इजी सब्जेक्ट है कि biology में आधी चीजें तो टर्मिनोलॉजी से ही क्लियर हो जाती हैं स्टूडेंट्स। हाइड्रोट्रोपिज्म के बाद नेक्स्ट है थिग्मोट्रोपिज्म और लास्ट ट्रोपिज्म में हम लिखने वाले हैं स्टूडेंट्स कीमोट्रोपिज्म। मैंने ऊपर भी आपके पास सामने स्टिमुलेंट्स लिखे हुए थे, स्टिमुलस। तो आप देखिए जो स्टिमुलस है उसमें से लाइट के लिए मैंने लिखा फोटो, ग्रेविटी के लिए लिखा जियो, केमिकल के लिए लिखा कीमो, वाटर के लिए लिखा हाइड्रो और कॉन्टैक्ट विद सरफेस को मैंने लिख दिया थिग्मो। चलिए स्टूडेंट्स इसको थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं, बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जाने वाली मैं, ना आपको जाने को सजेस्ट करूंगी। तो देखिए स्टूडेंट्स इसमें क्या है, फोटोट्रोपिज्म हमेशा लाइट के अगेंस्ट होगा, आपको नाम से ही पता चल रहा है यहाँ लाइट। जियो का मतलब ग्रेविटी हो गया स्टूडेंट्स और हाइड्रो का मतलब वाटर हो गया और थिग्मो का मतलब स्टूडेंट्स क्या होता है, कॉन्टैक्ट और टच, टच कह सकते हैं, और कीमो का मतलब केमिकल्स। तो जो फोटोट्रोपिज्म होगा, जब कोई भी ग्रोइंग प्लांट एक यूनिडायरेक्शनल लाइट में ग्रो कर रहा होगा तो जो उसकी शूट्स होंगी स्टूडेंट्स, जो उसका स्टेम का पोर्शन होगा वो टुवर्ड्स लाइट बेंड करेगा। तो आपको पता है कि कोई भी अगर पॉटेड प्लांट है तो जो उसका स्टेम वाला पार्ट है वो ऊपर होगा। सपोज ये पॉटेड प्लांट है तो ये जो स्टेम वाला पार्ट है ये ऊपर है, ये इसकी रूट्स हैं। तो जो शूट्स हैं वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म शो करेंगी और जो रूट्स हैं वो कैसी शो करेंगी, फोटोट्रोपिज्म निगेटिव।
आप ऐसा बोल सकते हैं क्योंकि ये रूट्स अवे फ्रॉम लाइट जा रही है, लाइट तो सनलाइट तो यहाँ से आ रही है स्टूडेंट्स, तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो शूट्स हैं ये इनके पॉजिटिवली कांटेक्ट में आ रही है, इसीलिए हम लोगों ने ऐसा बोला हुआ। अगली बात अगर मैं जियोट्रॉपिज्म की करूं तो जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा। जो रूट्स हैं वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म शो करेंगी और जो शूट्स हैं वो कैसी जियोट्रॉपिज्म शो करेंगी स्टूडेंट्स, नेगेटिव। और जियो का मतलब ही ग्रेविटी है, आप सबको पता है जो रूट्स हैं वो डाउनवर्ड जा रही हैं टुवर्ड्स ग्रेविटी, इसीलिए पॉजिटिव शो कर रही हैं, और जो शूट्स हैं अवे फ्रॉम the gravity जा रही हैं, इसीलिए उनको निगेटिव बोला गया है। हाइड्रोट्रॉपिज्म की बात करें तो रूट्स टुवर्ड्स वाटर जाएंगी, इसीलिए हम लोग हाइड्रोट्रॉपिज्म को भी क्या बोलेंगे, रूट्स कैसा शो करती है हाइड्रोट्रॉपिज्म, पॉजिटिव, क्योंकि एक ये ऐसा रिस्पॉन्स है प्लांट का जिसमें कि रूट टुवर्ड्स वाटर जा रही हैं और इनको हम लोग पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म बोलते हैं। अगली बात अगर हम लोग स्टूडेंट्स कहें थिग्मोट्रॉपिज्म की, तो थिग्मोट्रॉपिज्म में टच रिस्पॉन्स हो रहा है, कॉन्टैक्ट से हो रहा है, जैसे कि आपने टेंड्रिल्स देखी होंगी पी प्लांट में, वहां पे क्वाइलिंग हो जाती है। आपने कई बार ऐसा देखा होगा कोई बहुत एक बेल टाइप का अगर प्लांट है तो उसमें इस तरीके की टेंड्रिल्स होती हैं जो क्लाइंबिंग में मदद कर रही हैं, इसीलिए हम इन लोगों को क्या बोलेंगे, टेंड्रिल्स जो हैं प्लांट में, जो भी टेंड्रिल्स हैं वो पॉजिटिव थिग्मोट्रॉपिज्म को शो करेंगे। और कीमोट्रॉपिज्म की अगर बात करें स्टूडेंट्स तो कीमोट्रॉपिज्म केमिकल के अगेंस्ट रिस्पॉन्स है, जैसे कि आपको पता है पॉलन ट्यूब, आप सबको पता है स्टिग्मा स्टाइल ओवरी फ्लावर में होते हैं, और जब कभी भी जैसे इस तरीके से स्टिग्मा है, स्टाइल है, then ovary है, आप सबको पता है कि पॉलन ग्रेन एंथर से आएंगे और स्टिग्मा पे लैंड करती है और एक पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन करके उनको कहाँ जाना है, ओवरी में पहुंचना है, क्योंकि ओवरी में ही कौन है, ओव्यूल्स। तो मैं बहुत डिटेल में नहीं जा रही हूँ कि कैसे फर्टिलाइजेशन होता है, सिर्फ मैं आपको इतना बता रही हूँ कि जो पॉलन ट्यूब की जो ग्रोथ हो रही है, पॉलन ग्रेन के आने पर स्टिग्मा के बाद पॉलन ट्यूब के थ्रू अंदर जाता है। तो जो कीमोट्रॉपिज्म है वो एक एग्जाम्पल है पॉलन ट्यूब इसका बेस्ट, पॉजिटिवली कीमोट्रॉपिज्म शो करता है क्योंकि ये मूव कर रहा है टुवर्ड्स ओव्यूल। तो आप एग्जाम्पल में यहाँ लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, पॉलन ट्यूब की growth, growth of pollen tube as it moves towards the ovule. क्यों ओव्यूल की तरफ मूव कर रहे हैं, ड्यू टू the chemicals वहां पे प्रोड्यूस हो रहे हैं। So this is all about tropism students. ये TROPIC MOVEMENT के बारे में मैंने पांचों तरीके के TROPISM यहाँ पे डिस्कस करे, उनका आपको स्टिमुलस बताया। तो this is all about today's lecture in this video. मेरा दूसरा वीडियो जो नेक्स्ट वीडियो होगा स्टूडेंट्स वो होगा नास्टिक मूवमेंट्स पे। नास्टिक मूवमेंट बेसिकली हम लोग दो तरीके के पढ़ेंगे, फोटोनास्टिक और हैप्टोनास्टिक। मैंने ब्रीफ में एक बताया हुआ था प्लांट मूवमेंट वाले वीडियो में। और फिर लास्ट में हम लोग स्टूडेंट्स ट्रॉपिक और नास्टिक मूवमेंट को डिफ्रेंशिएट करेंगे कि क्या क्या दोनों में डिफरेंस होता है। इसके बाद हम लोग प्लांट फिजियोलॉजी के पार्ट को खत्म करेंगे और एनिमल फिजियोलॉजी स्टार्ट करेंगे। Okay students, thank you once again for listening me continuously, for watching me and for continuous support. I am very much thankful to all my dear friends, my all subscriber, my all students and my well-wishers. So I hope we will meet soon. Thank you friends. Take care.